हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा द indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लेके आए हैं chocolate pudding. बनाने में बहुत ही आसान है और chocolate pudding तो सभी की बहुत फेवरेट है। तो आइए chocolate pudding बनाना स्टार्ट करते हैं। chocolate pudding बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है एक कप दूध। दूध को हम बाउल में डाल लेंगे। अब हम डाल देंगे टू टेबल स्पून कोकोआ पाउडर और टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को हमने दूध में बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, लम्स भी नहीं बने हैं। तैयार किए हुए मिक्स को हम पैन में डाल देंगे। गैस के फ्लेम को लो रखेंगे और लगातार इस तरह से चलाते रहेंगे। अब हम डाल देंगे वन फोर्थ कप शुगर। मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। देखिए, लो फ्लेम पर हम pudding को तैयार कर रहे हैं। बहुत अच्छे से शुगर भी मेल्ट हो गई है और pudding भी देखिए काफ़ी गाढ़ी होने लग गई है। हमें गैस के फ्लेम को हाई नहीं करना है, लो फ्लेम पर ही अच्छे से पकाना है ताकि बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहे। अब हम डाल देंगे हाफ कप फ्रेश क्रीम। अगर आपके पास में फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप ताज़ा दूध की मलाई भी ले सकते हैं। देखिए, क्रीम भी pudding के अंदर बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। अब हमने लिया है one fourth cup dark chocolate. ये हमने बारीक कट करके रखी है। अगर आपके पास में डार्क चॉकलेट नहीं है तो आप यहाँ पे चोको चिप्स भी ले सकते हैं। देखिए, चॉकलेट भी बहुत अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और चॉकलेट डालने के बाद में कलर भी चेंज हो गया है। आप देख सकते हैं काफी गाढ़ा भी हो गया है और कितना स्मूथ भी है। अब हम डाल देंगे one table spoon vanilla essence. अगर आपके इसमें वेनिला एसेंस नहीं है तो आप चॉकलेट एसेंस भी डाल सकते हैं। देखिए कितनी बढ़िया pudding बनके तैयार हो रही है, लुकिंग में कितनी बढ़िया लग रही है, कलर भी बहुत अच्छा आया है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। और कितने आसान तरीके से कितने कम समय में हमने घर में ही chocolate pudding बना के रेडी कर ली है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और थोड़ा सा इसको ठंडा होने देंगे। हमने पाँच मिनट इसको ठंडा होने के लिए रखा था। आप देख सकते हैं ठंडा होने के बाद pudding कितने अच्छे से तैयार हुई है, काफी गाढ़ी भी हो गई है। आइए सर्व कर देते हैं। pudding बनके रेडी हो गई है, हमने सर्व भी कर दी है। लुकिंग में कितनी बढ़िया लग रही है। आप चाहें तो चॉकलेट गार्निश कर सकते हैं। हमने यहाँ पे काजू से गार्निश करा है। तो फ्रेंड्स, chocolate pudding बनाएं, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.